Roman Reigns पिछले कई सालों से WWE के फेस सुपरस्टार बने हुए हैं और पिछले करीब 1.5 साल से उनका हील किरदार प्रो रेसलिंग फैंस की जुबान पर छाया हुआ है और उन्होंने अभी अपना मैच Wrestlemania 38 में लड़ा, जिसमें वो WWE champion Brock Lesnar को हराकर यूनिफाइड चैंपियन बन गए हैं। ट्राइबल चीफ किरदार में आने के बाद रोमन रेंस लगातार बड़े से बड़े रिकॉर्ड्स और उपलब्धियों को अपने नाम करते जा रहे हैं और Wrestlemania 38 में भी उन्होंने कई बड़े रिकॉर्ड्स बनाए हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा उन बड़े रिकॉर्ड्स के बारे में जो रोमन रेंस ने Wrestlemania 38 में अपने नाम किए हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Wrestlemania में ब्रॉक लेसनर को हराया। दोस्तों, WWE में रोमन रेंस और ब्रॉक लेसनर कई बार एक दूसरे से भिड़ चुके हैं और ये बात भी आपको चौंका सकती है कि रोमन रेंस और ब्रॉक लेसनर के बीच में कई बार Wrestlemania को हेडलाइन कर चुके हैं। Wrestlemania 38 के दूसरे दिन को भी उनके मैच ने हेडलाइन किया, जिसमें शुरू से लेकर अंत तक बहुत जबरदस्त एक्शन देखने को मिला। इससे पहले रोमन रेंस को ब्रॉक लेसनर पर कई बार जीत मिल चुकी है, लेकिन आज तक उन्हें Wrestlemania के किसी मैच में the beast पर विजय प्राप्त नहीं हुई थी। Wrestlemania 31 और Wrestlemania 34 में उनके बीच जबरदस्त मुकाबले हुए, जिन दोनों में ट्राइबल चीफ को हार झेलनी पड़ी। मगर इस साल the shield के पूर्व मेंबर ने बड़ा कीर्तिमान स्थापित करते हुए न केवल ब्रॉक लेसनर को Wrestlemania में पहली बार हराया, बल्कि WWE के यूनिफाइड चैंपियन भी बन गए हैं। सबसे ज्यादा Wrestlemania मेन इवेंट। दोस्तों, रोमन रेंस को अभी WWE main roster में काम करते हुए करीब एक दशक पूरा हुआ है, लेकिन ये बात आपको चौंका सकती है कि इस दौरान वो 6 बार Wrestlemania को हेडलाइन कर चुके हैं। साल 2015 से लेकर 2018 तक उन्होंने लगातार 4 Wrestlemania शोज को हेडलाइन किया। वहीं 2021 के मेन इवेंट में उन्होंने अपने यूनिवर्सल टाइटल को रिटेन किया था। इस साल उन्होंने छठी बार Wrestlemania को हेडलाइन किया। इसी के साथ रोमन रेंस Wrestlemania को सबसे ज्यादा बार हेडलाइन करने के मामले में तीसरे स्थान पर पहुंच गए हैं। इस मामले में उनसे आगे केवल ट्रिपल एच और हल्क हॉगन है, जो लगभग 7 और 8 बार Wrestlemania का मेन इवेंट कर चुके हैं। लगातार दूसरे साल Wrestlemania में यूनिवर्सल टाइटल को रिटेन करने वाले पहले सुपरस्टार। दोस्तों, Roman Reigns Payback 2020 premium live event में नए WWE universal champion बने थे और अभी भी ये टाइटल उनके पास है।
इस दौरान उन्होंने कई बार अपनी चैंपियनशिप बेल्ट को सफलतापूर्वक डिफेंड किया है। मैं आपको याद दिला दूं कि पिछले साल रेसलमेनिया में उन्होंने एज और डैनियल ब्रायन को हराकर अपने यूनिवर्सल टाइटल को रिटेन किया था और अब वहीं Wrestlemania 38 में उन्होंने winner takes all title unification match में WWE champion Brock Lesnar को धमाकेदार अंदाज में हराकर एक बार फिर अपने टाइटल को डिफेंड किया है। इसी के साथ वो लगातार 2 साल रेसलमेनिया में यूनिवर्सल चैंपियन को रिटेन करने वाले पहले सुपरस्टार बन गए हैं। इससे पहले कोई भी सुपरस्टार 2 लगातार बार यूनिवर्सल चैंपियन को रेसलमेनिया में डिफेंड नहीं कर पाया है। वैसे गोल्डबर्ग जरूर 2 बार रेसलमेनिया में बतौर यूनिवर्सल चैंपियन बन गए, लेकिन दोनों मौकों पर उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। और वहीं दूसरी तरफ ब्रॉक लेसनर 2017 में गोल्डबर्ग को हराकर यूनिवर्सल चैंपियन बने थे और साल 2018 में उन्होंने रोमन रेंस के खिलाफ इसे सफलतापूर्वक रिटेन किया। हालांकि साल 2019 में उन्हें सेथ रॉलिंस के खिलाफ अपना टाइटल ड्रॉप करना पड़ा था। इसी वजह से रोमन रेंस ने लगातार दूसरे साल अपनी चैंपियनशिप को रिटेन करते हुए बड़ा रिकॉर्ड कायम किया। पहली बार डबल चैंपियन बने। दोस्तों, उन्होंने यह कारनामा Wrestlemania 38 में करके दिखाया है। Wrestlemania 38 के दूसरे दिन के मेन इवेंट में उन्होंने WWE champion Brock Lesnar को हराकर न केवल अपने यूनिवर्सल टाइटल को रिटेन किया, बल्कि लेसनर की चैंपियनशिप बेल्ट को जीतते हुए वो यूनिफाइड चैंपियन बन गए हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आपको इसके बारे में क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।